Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे टर्की के बारे में, because USA ने टर्की के ऊपर अपना काटसा एक्ट यूज़ करते हुए टर्की के ऊपर सैंक्शन लगाते हैं, because of Turkey ने रशिया से S-400 anti missile ये खरीदा था, परचेज किए थे। तो इसी के इसी के ऊपर देखते हुए यूएसए ने टर्की के ऊपर सैंक्शन इम्पोज करते हैं। इससे पहले भी यूएसए ने टर्की के ऊपर कुछ सैंक्शन इम्पोज किए थे, जो यूएस ने अपने टर्की सीरिया में जो कुर्द कम्युनिटी थी उनके ऊपर एयर स्ट्राइक करने के बाद, लेकिन वो जो सैंक्शन थे वो काफ़ी कम थे। लेकिन जो अब जो सैंक्शन जो इम्पोज किए गए हैं टर्की के ऊपर जो S-400 खरीदने के बाद, वो काफ़ी ज़्यादा है। तो इस लेक्चर में हम जानेंगे इन सब चीज़ों के बारे में। तो इसमें पहले देखेंगे काटसा एक्ट क्या होता है। तो because ये जो सैंक्शन है इसी काटसा एक्ट के अकॉर्डिंग ही लगाए गए हैं। Then Kurdish community के बारे में थोड़ा जानेंगे, because इससे पहले जो टर्की के ऊपर सैंक्शन जो लगे हुए थे वो कुर्दिश कम्युनिटी के ऊपर एयर स्ट्राइक करते हुए या उन पर अटैक करने के बाद लगाए गए थे। Then इसके बाद यूएस टर्की रिलेशन के बारे में देखेंगे इस लेक्चर में। सो ये जो न्यूज़ थी मैंने आपको बता दिया कि US imposes CAATSA sanction on Turkey for S-400 purchase. तो ये जो इम्पोज है सैंक्शन के जो इम्पोज है वो S-400 की परचेजिंग की वजह से, because ये S-400 Turkey ने खरीदे हैं रसिया से, और इसी चीज़ को because Russia के ऊपर ऑलरेडी सैंक्शन लगे हैं, ऑन सैंक्शन के अकॉर्डिंग रशिया से अगर कोई भी ट्रेड करता है तो जो ट्रेड करने वाला पार्टनर है उसके ऊपर भी यूएसए सैंक्शन लगा देंगे according to the CAATSA act. ये काटसा एक्ट में लिखा हुआ, तो ये आपको आगे इलेक्शन बताए जाएंगे। अगर आपने यूपीएससी, आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram पर, Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन दे रखे हैं, आप UPSC Library को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो न्यूज़ में बताया जाए कि US impose sanction on NATO ally because Turkey, specially Turkey एक मेन ये पॉइंट भी है कि टर्की नाटो अलाई है, जिसको हम नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना, नाटो का मेंबर भी है Turkey. For its purchase of, इसके ऊपर जो सैंक्शन लगा है वो क्या है कि purchase of Russia S-400 missile defence system. So ये missile anti missile defence system था रशिया का था, उसकी परचेज पर लगाया। एंड ऐसे बात बोला कि यूएस के स्टेट, यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट माइक पॉम्पियो ने बोला है कि ये अनाउंस किया जब मंडे को जब ये सैंक्शन लगे तो उन्होंने बोला, और इसके अलावा उन्होंने बोला कि ये जो एक्शन है एज ए एज सेंड एक क्लियर सिग्नल, मतलब सेंड एक क्लियर सिग्नल सेंड करेगा बाकी अदर्स को, जो यूनाइटेड स्टेट बोलता है कि उसने काटसा एक्ट के अकॉर्डिंग जो सैंक्शन लगाए हैं, और उसने बोला है कि यूएसए ऐसी कोई भी चीज़ को टॉलरेट नहीं करेगा जो सिग्निफिकेंट ट्रांजेक्शन होंगे जो रशिया के डिफेंस और इंटेलिजेंस सेक्टर। हाँ, सो मतलब इसमें बोला गया है कि अगर कोई भी रशिया के साथ किसी भी तरह की डिफेंस डील या कोई भी ट्रेड करेगा तो यूएसए ऐसी चीज़ों को बिल्कुल भी इग्नोर टॉलरेट नहीं करेगा। और ये बिल्कुल एक क्लियर सिग्नल था बाकी अदर्स के लिए अगर कोई भी ऐसी चीज़ें करता है। Then इसके अलावा उसमें बोला गया कि the United State made clear to Turkey at the highest level, मतलब मतलब यूएसए ने टर्की को ऑलरेडी इससे पहले काफ़ी बार वार्न किया था कि आप इन सब चीज़ों को ऐसी चीज़ें ना करें, because इससे पहले भी S-400 खरीदने की बात चली तो जो, जो यूएसए के जो प्रेसिडेंट थे या जो यूएसए के जो ऑफिशियल थे, हाई ऑफिशियल, ऑफिशियल ने टर्की को पहले काफ़ी बार वार्न भी किया है कि आप ऐसे ना करें, it would in danger, because इसकी वजह से danger the security of US military technology, because, uh, जब इधर टेक्नोलॉजी है यूएसए की प्लस और जो, जो डिफेंस सिस्टम है या जो एंटी है वो है रशिया का, तो उनमें जो क्रॉस हो गए तो उस चीज़ की वजह से जो उसका जो सिक्योरिटी ऑफ मिलिट्री टेक्नोलॉजी है और जो पर्सनल है उनमें थोड़ा डेंजर आने लगेगा। सो इसी चीज़ को देखते हुए it is provide substantial funds to Russia defence sector as well as Russian access to the Turkish arm forces and defence industry. तो ये सारे रीजन को देखते हुए ये सब सैंक्शन लगाएगी। Then इसके बाद इसके, इसके बाद जो मैंने बताया कि इससे पहले भी यूएसए और टर्की के ऊपर यूएसए ने सैंक्शन लगाए थे, तो टर्की लगा उसकी और उसके बाद ही लास्ट ईयर में जो यूएसए ने टर्की को F thirty five jet programme से उसको निकाल देगा। इसके F thirty five jet programme, ये इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, because इसमें कुछ कंट्री हैं तो उनमें ये काफ़ी सारी कंट्री मिलके इन इस प्रोग्राम पर वर्क कर रही हैं और इसमें मेन लीडर है यूएसए। सो इसमें F thirty five jet programme में फिफ्थ जनरेशन के जेट बनाने के काम चल रहे हैं, पा-, मतलब काम चल रहा है और प्लस इसमें टेक्नोलॉजी शेयरिंग हुआ because इसमें फंड शेयरिंग भी है। सो इसमें, अ, टर्की इसका पार्ट था, बट इस चीज़ को देखते हुए यूएसए ने रिमूव कर दिया, मतलब यूएस ने टर्की को इस प्रोग्राम से हटा दिया और over the concern that sensitive information could be accessed by the Russia. और उसमें मेन रीजन क्या थी कि जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जो थी वो रशिया के द्वारा एक्सेस की जा सकती थी। If Turkey use Russian, अगर टर्की रशियन सिस्टम को अगर यूज़ करता है यूएस के जेट्स के साथ, ये इसमें रीज़न दिया गया था इस प्रोग्राम्स को प्रोग्राम से निकालने के लिए। सो, इसमें देखते हैं एफ थर्टी फाइव प्रोग्राम के बारे में कि ये क्या है। So it the joint strike fighter jet programme, जिसको एफ थर्टी फाइव प्रोग्राम बोलते हैं, describe the arm deals of the century. तो इसको बोला गया था arm deals, arm deal of the century, because ये जो एफ थर्टी फाइव जेट था वो काफ़ी one of the fastest and one of the bestest jet था। सो इसी चीज़ को देखते हुए इसको बोला गया कि arm deal of the century. So F thirty five programme is a international weapon contract between US and its ally. So ये किन के बीच में था, यूएस और प्लस उसके जो अलाई हैं उनके बीच में प्रोग्राम था, और it aim at developing fifth generation fighter jet. So इसमें मेन ऑब्जेक्टिव है कि फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स को इसमें डेवलप करना, आर एन डी रिसर्च पर वर्क करना। Then इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट पार्टनर जो भी थे इस यूएस के, उसमें इस ट्रीटी में आर कैटेगराइज, इनको अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर रखा। लाइक उनकी जो इन्वेस्टमेंट के बेसिस पर उनको कैटेगराइज कर रहा था। लाइक लेवल वन में कौन आ गया कि यूके पार्टनर, उसमें कितने की इन्वेस्टमेंट करी थी, उसमें 2.2 बिलियन डॉलर की इन्वेस्ट की गई थी। इसी वजह से उसको लेवल वन के पार्टनर में कैटेगराइज किया था to the programme, followed by the Italy and Netherland. उनको और जो इसके अलावा जो इटली और नीदरलैंड है उनको लेवल टू के लेवल टू में कैटेगराइज भी किया था। उनकी इन्वेस्टमेंट जो यूके से काफ़ी कम थी, इन दोनों की इटली और नीदरलैंड की इन्वेस्टमेंट कितनी थी, अराउंड वन बिलियन डॉलर के अराउंड थी। इसी वजह से यूके को लेवल वन और जो इटली एंड नीदरलैंड को लेवल टू के, because of, on the basis of the investment. So इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद इसमें पहले टर्की भी था, लेकिन जो finally Turkey along with four other level three programme में उनको कैटेगराइज किया था, उनको because उनकी जो इन्वेस्टमेंट भी काफ़ी कम थी, like hundred to two hundred million dollar. इसी चीज़ को देखते हुए, इसी चीज़ की वजह से टर्की और उसके बाद अलग जो और कंट्री थी उनको लेवल थ्री में वो कैटेगराइज किया था। बट जो टर्की ने बाकी जो चल रही थी इसी चीज़ को देखते हुए उसको इस एफ थर्टी फाइव प्रोग्राम से बाहर निकाला। So based on the level, उसमें अलावा एक जो चीज़ है कि based on the level the participant countries were offer technological transfer, training of pilots and prospects for local manufacturing. तो इस सो इस प्रोग्राम का ये फ़ायदा था, जो भी इसमें जो भी कंट्रीज में इन्वॉल्व हैं कि उनको क्या क्या फ़ायदा मिलेगा, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगी, प्लस जो पायलट्स की जो ट्रेनिंग उसमें ये होगा, और प्लस प्रोस्पेक्ट और लोकल मैन्युफैक्चरिंग भी उनको मिलेगी on the basis of the जो कैटेगराइज, उनको जो कैटेगराइज किया है उसके बेसिस पर ही ये सब चीज़ें होंगी। देन इसके बाद इस चीज़ में आप देखिए टर्की के बारे में। सो ये टर्की है। सो टर्की की कैपिटल क्या है? टर्की की कैपिटल अंकारा, इस्तांबुल नहीं है, बिकॉज काफ़ी सारे कंफ्यूजन होती है कि टर्की की कैपिटल इस्तांबुल नहीं है, बट इस टर्की की फाइनेंशियल कैपिटल इस्तांबुल है, बट जो मेन जो कैपिटल है वो है अंकारा। सो इस चीज़ को याद रखना। सो टर्की के नॉर्थ में ब्लैक सी और साउथ में मेडिटेरियन सी, इस चीज़ को याद याद रखना। और टर्की के साउथ सॉरी नॉर्थ में जॉर्जिया है, देन आर्मेनिया है, बॉर्डर बॉर्डर करते हैं, बॉर्डर शेयर करते हैं। यहाँ पर इराक हो जाता है, यहाँ पर ये ईरान है, इस चीज़ को याद रखना। यहाँ सीरिया है साउथ में, और यहाँ सॉरी नहीं, और यहाँ वेस्ट में बुल्गारिया और यहाँ पर ग्रीस। इस चीज़ को आप याद रखें। ये सारी कंट्रीज़ टर्की के साथ बॉर्डर शेयरिंग करते हैं। और टर्की कोई लैंड लॉक कंट्री नहीं, बिकॉज इसको दो सीज का एक्सेस है, पहला हो गया ब्लैक सी और दूसरा हो गया मेडिटेरियन सी। सो इसको काफ़ी, इसको दो सीज का एक्सेस है, तो ये लैंड लॉक कंट्री नहीं है, तो इस चीज़ को याद रखना। सो इस मैप में आपको पता चल जाएगा जो मैं कुर्द कम्युनिटी की बात करता सो इसमें जो कुर्दिश कम्युनिटी थी, सो कुर्दिश कम्युनिटी किसी एक पर्टिकुलर कंट्री की नहीं थी। सो वो काफ़ी मतलब अलग अलग कंट्रीज़ में उनकी जो हैबिटेशन था वो था। तो सबसे बट सबसे ज़्यादा जो हैबिटेशन था वो टर्की में था कुर्द कम्युनिटी का, और प्लस थोड़ा बहुत सीरिया में भी था, इराक में भी था, ईरान में भी था, आर्मेनिया, बट सबसे ज़्यादा जो था टर्की में था। सो इसी चीज़ को देखते हुए टर्की ने इस कुर्दिश कम्युनिटी पर एयर स्ट्राइक कर दिया, उन पर अटैक करने लगा। बट ये जो कुर्दिश कम्युनिटी थी वो यूएस के अलाई थी, मतलब यूएस के काफ़ी करीब थी। तो इसी चीज़ को देखते हुए जब टर्की ने इन कुर्दिश कम्युनिटी पर जब अटैक किया तो यूएसए ने वो यूएसए ने टर्की के ऊपर सैंक्शन इम्पोज कर दिया। बट ये सब जो सैंक्शन थे वो इस सेक्शन के कंपेयर में काफ़ी कम थे, because उस टाइम टर्की यूएसए का काफ़ी अच्छा अलाई था। सो इसी चीज़ और यूएसए इस चीज़ को नाराज़ और यूएसए टर्की को नाराज़ भी नहीं करना चाहता था, इससे सो इसी चीज़ को देखते हुए यूएसए ने टर्की के ऊपर सैंक्शन तो इम्पोज किया, बट उस लेवल के उस लेवल के हार्ड सैंक्शन इम्पोज नहीं किए जो अब इम्पोज जो अब सैंक्शन इम्पोज होने वाले हैं। सो ये इसका रीज़न था बिकॉज टर्की ने कुर्दिश कम्युनिटी के ऊपर अटैक किया था। सो इस चीज़ को याद रखना। सो अगर एग्जाम में ये पूछा गया है तो कि पूछा जाए तो कुर्दिश कम्युनिटी की हैबिटेशन सबसे ज़्यादा किस कंट्री में, तो ये है टर्की में। तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद यूएस टर्की के रिलेशन के में थोड़ा पढ़ लेते हैं, नॉट इसमें इतना डीप तो नहीं है लेकिन एक मोटा मोटा आइडिया लग जाएगा। So Turkey and US have the strategic alliance since the cold war era, मतलब कोल्ड वार एरा मतलब यूएस प्लस यूएसएसआर के बीच में जो वॉर टाइम था, जो मतलब on on field war time था, बट एक रेस लगी हुई थी, आर्म्स रेस हो गए या स्पेस हो गए, तो उसी एरा को ही वो कोल्ड वॉर एरा बोला जाता है। सो इसी चीज सो उस टाइम से ही टर्की और यूएस के बीच में स्ट्रेटेजिक अलायंस थे दोनों। So and both are member of the North Atlantic Treaty Organization. So और दोनों ही नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी जिसको नाटो बोला जाता है उसके ही मेंबर हैं। सो ये एक सॉरी एक ये एक डिफेंस ट्रीटी है, डिफेंस ट्रीटी और ऑर्गेनाइजेशन है। सो इसमें इसका एक मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि अगर इस अगर नाटो के किसी एक मेंबर पर कोई भी कंट्री अटैक करता है तो मतलब उसका मीनिंग होता है कि नाटो के सभी मेंबर्स पर उसने अटैक किया। सो इस सो ये इस नाटो की एक काफ़ी मेन ऑब्जेक्टिव या मेन इंपॉर्टेंस पॉइंट है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद however in the recent past, ये तो टर्की के और यूएसए के बीच में बताया, पर अब जो रिसेंट में जो चल रहा है, in the recent past Turkey has drifted away from the US. जो टर्की है वो यूएस से थोड़ा दूर चल रहा दूर जाता जा रहा है, and over the serious difference forging forging alliance as a part of the Syrian war. और इसका जो मेन रीजन है वो है सीरियन वॉर। सीरियन वॉर वही वही कुर्दिश कुर्दिश कम्युनिटी के ऊपर जो चल रहा है उसी को देखते हुए सीरियन वॉर के अकॉर्डिंग जो टर्की है वो यूएसए से थोड़ा दूर जाता जा रहा है और वो और किसकी तरफ होता जा रहा है, वो चाइना और रशिया की तरफ होता जा रहा है। सो सीरिया वन वॉर के बाद सीरिया इशू के बारे में पढ़ते हैं, सीरिया इशू क्या। सो इस सीरिया इशूज़ को पढ़ते हैं तो पहले जो एक्चुअली क्या है कि कुर्दिश फोर्स और सीरिया के बॉर्डर में एक डील हुई थी जो आठ साल से जो वॉर चल रही थी उसको एक जो डिफेंस डील, मतलब इसमें एक डील हुआ, तो एक डील के अकॉर्डिंग जो एक कुर्दिश फोर्स को उस सीरिया बॉर्डर के पास में एक मेजर शिफ्ट मिला उस फिर में। So this started series of disturbance in the region. So इसी के बाद ही अब रिसेंट में टर्किश फोर्स ने, जो मैं बताया था, टर्किश फोर्स ने अटैक लॉन्च कर दिया किसके अगेंस्ट में, कुर्द, कुर्द के अगेंस्ट में, जिसको हम कुर्दिश कम्युनिटी भी बोलते हैं, ऑन the Syria border, जो कि इस तक वो जो डील हुई थी जो सीरियन बॉर्डर के आसपास ये कुर्दिश फोर्स थी, सो उन्हीं के ऊपर ये अटैक कर दिया। सो, सो यूएन के अकॉर्डिंग माना जाए तो around one, one lakh sixty thousand have the fled the, मतलब उस इतने एक, एक सौ साठ हज़ार लोग तो वहाँ से उस एरिया से चले गए और dozen of civilians are killed in the injured, और काफ़ी सारे डजन और मतलब दर्जन में लोग, लोग हैं उनको काफ़ी सारे लोगों की तो हत्या हो गई। सो ये सीरियस इशू था। सो इसी इशू के चक्कर में ही टर्की, टर्की के ऊपर सैंक्शन इम्पोज किए गए यूएसए के द्वारा। सो इसमें the Kurdish led force are like की ए की ally to US against the IS, जो मतलब जो कुर्द कम्युनिटी थी वो यूएस के अलाई थी because ये किसके अगेंस्ट में ये वर्क करती थी, आईएस के, जिसको, जिसको इस्लामिक स्टेट बोला जाता है सीरिया में। सो रशिया स्टे साइलेंट, और रशिया हमेशा इस, इस इशू के ऊपर थोड़ा साइलेंस बनाए रखता है। सो कुर्द यूएसए की अलायंस थी। सो इसी चीज़ को देखते हुए जब जब टर्की ने कुर्द इस कम्युनिटी के ऊपर अटैक किया तो उसी को देखते हुए यूएसए ने उनके ऊपर इम्पोज सैंक्शन इम्पोज कर दिया। सो ये इसका मेन रीज़न था। उसमें आपको पता चलता है सीरिया के इशू के बारे में। सो आगे इस पोस्ट में और बैकग्राउंड पता चलते हैं, जो इस टर्की और के ऊपर टेंशन जो सैंक्शन चल रहा था उसमें थोड़ा और बैकग्राउंड पता चल जाएगा। So under the Obama administration, Obama administration में देखेंगे तो Obama administration refuse to sell the Turkey, मतलब पहले तो यूएसए ने जो अंडर ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के, ओबामा के टाइम पर टर्की को पैट्रियट एंटी मिसाइल सिस्टम, मतलब यूएसए का अपना ही अलग सिस्टम, वो एंटी मिसाइल सिस्टम है जिसका नाम पैट्रियट है, उसको टर्की को सेल करने से मना कर दिया। सो और जो पैट्रियट सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं, सो पैट्रियट, पैट्रियट जो है M I, M I M one zero four, वो एक long range all altitude all weather air defence system, वो एक मतलब S-400 की तरह ये वर्क करता है। सो ये यूएसए का सिस्टम, सो इस चीज़ को याद रखना, जो एक डिफेंस सिस्टम है to counter tactical ballistic missile and cruise missile and advance aircraft. So S-400 तो रशिया का होगा और ये पैट्रियट होगा यूएसए को। सो उस टाइम जब ओबामा जब प्रेसिडेंट थे तो ओबामा ने टर्की को ये बेचने से मना कर दिया। सो टर्की को उसका और अल्टरनेटिव चाहिए होगा। So Turkey decide to acquire the Russian system emanated as a part from the from this earlier US refusal. So US ने जब उस चीज़ को रिफ्यूज़ कर दिया तो टर्की को और उसका अल्टरनेट, इसी चीज़ को देखते हुए Turkey is plan to buy advance Sukhoi fighter jets मतलब पहले तो उसने सुखोई फाइटर जेट्स उसने ऐसी प्लानिंग की कि वो बाय करेगा रशिया के साथ, और इसके अलावा बिकॉज ये क्यों करेगा, because Russia to compensate from the loss of F thirty five planes, because Turkey को यूएसए ने एफ थर्टी फाइव प्लेन्स देने से भी मना कर दिया। तो पहले तो मतलब वो पैट्रियट वाला सिस्टम देने से मना कर दिया, सेकंड फिर एफ थर्टी फाइव प्लेन देने से मना कर दिया। सो इस चीज़ को काउंटर करने के लिए टर्की ने रशिया से पहले तो S-400 वाली डील साइन करी, फिर ये सुखोई वाली डील साइन करी। सो इस चीज़ को देखते हुए यूएसए के मतलब उसको एक रीज़न मिल गया यूएसए को टर्की, टर्की के ऊपर सैंक्शन देने के। सो इसी चीज़ को देखते हुए US sanction China over the purchase, मतलब इससे पहले भी जब S-400 चाइना के द्वारा खरीदा गया चा-, रशिया से, तो चाइना के ऊपर भी यूएसए ने सैंक्शन इम्पोज कर दिया। और बिकॉज चाइना ने S-400 तो खरीद-, खरीदा, उसके अलावा सुखोई फाइटर जेट्स भी रशिया के साथ खरीदे। सो अब आगे पढ़ते हैं काटसा एक्ट के बारे में, जिसको countering America adversaries through sanction act बोलते हैं, बिकॉज इसी काटसा एक्ट का यूज़ करके ही यूएस बाकी अदर कंट्रीज़ को मतलब जो इसके अगेंस्ट में काम करता है उसको उनका सैंक्शन इम्पोज करता है। सो इसको 2017 में लाया गया। It is a US federal law that impose sanction on Iran, North Korea, Russia. So पहले जो इसके तीन जो जिनके अगेंस्ट में लाया था वो कौन थे, ईरान, नॉर्थ कोरिया और रशिया। सो ये एक्ट पहले सबसे पहले ईरान, नॉर्थ कोरिया, रशिया के ऊपर इस रखे, इन तीनों कंट्री के लिए आ गए। सो इसके अलावा it include sanction against the country that engage in significant transaction with Russia defence deal and मतलब इसमें एक पॉइंट ये भी ऐड किया कि अगर कोई भी रशिया बाकी अदर कंट्रीज के साथ इसको डिफेंस या कोई भी ट्रेड डील या कुछ भी ट्रेड होता है तो उसके उस कंट्रीज के ऊपर भी ये सैंक्शन इंपोज किए जाएंगे। सो ये मतलब था काटसा, काटसा एक्ट के बारे में। देन इसके अलावा what sanction will be impose, तो इसमें बताया गया कि कैसे कुछ टाइप के सैंक्शन इसमें इम्पोज किए जाएंगे। सो पहला हो गया prohibition on loans to be sanction person, मतलब जो सैंक्शन पर्सन है उसको लोन्स देने के लिए मना कर दिया जाएगा, उसको प्रोहिबिशन लगाया जाएगा। Then prohibition of export import bank assistance for export to the sanction person, मतलब उसको जो एक्सपोर्ट में बैंक है उसको प्रोहिबिशन लगा देंगे उसको असिस्ट करने से फॉर एक्सपोर्ट्स के लिए। देन इसके बाद it prohibition on procurement by the United State government, मतलब यूनाइटेड स्टेट गवर्नमेंट जो भी गुड्स या सर्विस है उसको, उसको रोकने के लिए वो मतलब वो चीज़ भी प्रोहिबिशन की जाएगी। देन इसके अलावा denial of visa to person closely associate with the sanction person, जो सैंक्शन पर्सन के साथ जो भी है उसको वीज़ा देने के लिए भी डिनाई किया जाएगा। तो ये कुछ सैंक्शन है इसके इसमें दे रखी है। देन इसके अलावा जो टर्की के ऊपर जो सैंक्शन हुआ है उसका इंडिया के ऊपर क्या इम्प्लीकेशन है, सो या जो बाकी अदर कंट्रीज को बोलते हैं तो उसका जो इम्प्लीकेशन क्या होगा। So although the sanction are not directly impose to India but it affect India nevertheless. इसमें बोला गया है कि जो, जो भी सैंक्शन है वो डायरेक्टली तो इंडिया को मतलब इम्पैक्ट नहीं डालते बट इनडायरेक्टली डालते। लाइक इसमें हो गया कि main reason for this is the nature of relationship India with Iran and Russia. जो रिलेशनशिप थी उसका जो नेचर था ईरान और रशिया के साथ वो थोड़ा चेंज होने लगा जब इन दोनों के ऊपर सैंक्शन इंपोज हुए। Then India happen to have strong trade ties with both be मतलब बोथ these nation state. दोनों स्टेट, दोनों स्टेट्स या दोनों नेशन के बीच में जो इंडिया के साथ जो टाइज थे वो काफ़ी अच्छे थे। सो सैंक्शन इंपोज होने के बाद वो थोड़ा डिसबैलेंस होने लगे। सो ये थोड़ा इनडायरेक्टली इम्पैक्ट पड़ता है इंडिया के ऊपर। सो इसी को थोड़ा देखना पड़ेगा। सो अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।